Good morning everyone, कैसे हैं आप सभी? एक बार फटाफट से बताइए कि ऑडियो वीडियो क्लियर है कि नहीं आप सभी लोगों को? क्या हम लाइव हो पाए हैं कि नहीं? I think we are live now. <clears throat> Okay, good morning everyone, कैसे हैं भाई आप सभी? आप सभी को a very very good morning and मैं शीतल शर्मा आप सभी का स्वागत करती हूं आपके अपने channel oliveboard SSC YouTube channel पर। uh, सबसे पहले तो सभी के सभी लोग वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए फटाफट से। Good morning Diksha, good morning Ragini, good morning Veer, good morning Pramod, Gopal. सभी लोग एक बार फटाफट से वीडियो को शेयर कर दीजिए, शेयर करके आइए फटाफट से। और क्लास का जो लाइव काउंट है वो स्टार्टिंग से ही हम लोग थोड़ा सा उसको हाई लेके चलेंगे ताकि आगे तक वो मेंटेन रहे, ठीक है। आप लोग भी थोड़ा सा एफर्ट डाला कीजिए, है ना, क्योंकि अगर आप लोग ये नहीं करेंगे तो फिर कौन कर पाएगा। आप लोगों से ये एक्सपेक्ट कर सकती हूँ मैं मैं आपके लिए अच्छा कंटेंट लेके आ सकती हूँ, बाकी सारी चीज़ें मैं अपनी तरफ से इंश्योर कर सकती हूँ कि वो बेटर रहे, लेकिन ये चीज़ में सिर्फ आप ही लोग मेरी हेल्प कर पाओगे अगर आप इसे शेयर करते हैं, इसे लाइक करते हैं, शेयर करते हैं, तो वो मेरे लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। तो प्लीज़ do that, वो ज़रूर कीजिए आप सभी लोग। एंड फटाफट से एक बार शेयर कर दीजिए ताकि हम लोग फिर स्टार्ट कर सके आज की क्लास को। कर दिया शेयर? कर दिया सभी लोगों ने शेयर? करें क्लास स्टार्ट आज की, ठीक है। ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना चाहती मैं। Good morning Praveen, good morning, good morning. <clears throat> सभी लोग शेयर कर देंगे और मेरे कहे बिना ही शेयर कर दिया करो। इस चीज़ को अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी समझा करो, जैसे मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है तुम्हारा एग्ज़ाम क्लियर कराना, तुम्हारे मार्क्स और स्कोर को बढ़ाना, ऐसे ही तुम लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि जब मैम की क्लास स्टार्ट हो तो क्लास को शेयर कर दिया जाए। एटलीस्ट एक दो स्टूडेंट्स अगर आप अपने पार्ट पे लेके आ सकते हैं तो उससे ज़्यादा बेनिफिशियल कुछ नहीं होगा। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि आप सीधा पचास सौ स्टूडेंट्स को लाने का काम कीजिए, because because देखो अभी क्या है कि अभी उतने शायद हम लोग नोन फेस नहीं हैं, अभी नए हैं तो इतने लोग जानते नहीं हैं। जानेंगे कैसे जब आप लोग थोड़ा सा बताएंगे कि हाँ मैम हैं, पढ़ाती हैं, कंटेंट अच्छा है तो ज्वाइन कीजिए। Good morning Ashish, good morning Ravinder, कैसे हैं आप? Okay, thank you so much. Okay Awadhesh, start करते हैं आज की क्लास फटाफट से। एक बार मैं आपको ना uh, कुछ एक आपके लिए ऑफर्स है जो मैं आपको बता देती हूँ, इंपॉर्टेंट हो सकते हैं because देखो फेस्टिव टाइम चल रहा है तो इस वक्त डिस्काउंट का भी टाइम चल रहा है।
तो पहले तो ये बता देती हूँ कि जो लोग डिमांड कर रहे थे कि मैम आपका पेड बैच कब आ रहा है, तो मेरा पेड बैच आ चुका है। oliveboard oliveboard जो हमारी ऐप है, साइट है, उसके ऊपर मेरा पेड बैच आ चुका है RRB NTPC CBT 2 के लिए, यानी कि रेलवेज के लिए ये आया है। और 979 में आपको मिल जाएगा। वैसे 1400 इसका जो प्राइस है, लेकिन 30% ऑफ लगाते हैं तो आपको 979 रुपीज़ में मिल जाएगा। लेकिन ठहरो, शीतल मैम अगर आप कोड लगाते हो, शीतल मैम कोड लगाते हो तो 35% मिलता है। लेकिन अभी आपके लिए करंट में आ, आपके लिए एक बहुत ही अच्छा डिस्काउंट आ रहा है, वो मैं आगे बताऊँगी। बस ये बता देती हूँ कि CBT 2 के लिए ना आपके लिए बहुत कुछ यहाँ पर अवेलेबल है। Hello Sumita, good morning. Siddharth कैसे हैं आप? ठीक है, यहाँ पर क्या है, 145 प्लस आवर्स की आपको लाइव क्लासेस मिलेंगी और 5 फुल लेंथ आपको मॉक्स मॉक मिलेंगे, मॉक टेस्ट मिलेंगे, जैसे कि आपका NTPC CBT 2 में क्वेश्चन आते हैं ना, सेम उसी टाइप से। तो आपको पता लग जाएगा कि हाँ आपकी प्रैक्टिस कैसी हो रही है और आपका प्रिपरेशन कैसा चल रहा है। 5000 से भी ज़्यादा क्वेश्चन लाइव डिस्कस होंगे क्लास में। और अभी कमेंट बॉक्स में ना आप लोगों को मेरा टेलीग्राम ग्रुप का लिंक भी मिल जाएगा, तो वो आप वहाँ उस लिंक से मेरा टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं। अभी के अभी देखिए कमेंट बॉक्स में ग्रुप का लिंक है, वहां पर पीडीएफ मिल जाएंगी आपको सारी क्लासेस की। और साथ ही में जब लास्ट मोमेंट पे ना आपको प्रैक्टिस कैसे करनी है और स्ट्रैटेजी क्या हो एग्जाम क्लियर करने की, वो भी आपको इस बैच में मिलेगा। तो ये बैच आप लोग ज़रूर ज़रूर, मैं खुद रेकमेंड करती हूँ कि ये बैच आपको ज़रूर लेना चाहिए। हिंदी और इंग्लिश दोनों माध्यम में आपको पढ़ाया जाएगा। मैं इंग्लिश इंग्लिश में भी आपको इंग्लिश बैच में भी पढ़ाऊंगी और हिंदी बैच में भी पढ़ाऊंगी, तो don't worry about that. Content की टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, कंटेंट एकदम सुपर डुपर हिट होगा। और इस बैच को जल्दी से जाके, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अभी आपके लिए सौगात क्या है, अभी आपके लिए सौगात ये है कि क्रिसमस आ रहा है, तो ट्वेंटी थर्ड दिसंबर यानी कि कल से लेके छब्बीस दिसंबर तक आपको मिलेगा 45% ऑफ सारे रेलवे प्लान्स के लिए। अब बहुत सारे स्टूडेंट बोल रहे थे कि मैम सुपर इलीट में आता है कि नहीं। सुपर इलीट है एसएससी के लिए, ठीक है। एसएससी के लिए जब अब कोई भी मेरा पेड बैच आएगा तो वो आपको एसएससी सुपर इलीट में मिल जाएगा, लेकिन रेलवेज के लिए आपको अलग से परचेज करना पड़ेगा। रेलवेज के एग्जाम अलग से उसके लिए कोर्सेज बनाए हुए हैं, तो उस पर भी अब आपको 45% ऑफ मिलेगा, यानी कि ना ही 30 ना ही 35, कितना मिलेगा, 45% मिलेगा। तो इससे बढ़िया कुछ नहीं हो सकता। आपको कोड क्या यूज़ करना है, कोड है आपके लिए एक्समेस, ठीक है। जल्दी से जाना, अब क्लास ओवर होते ही ना फटाफट जाके आपको ये आ, कोड लगाना है, ठीक है। आपको मिल जाएगा वहां पर 45% ऑफ, ऑलमोस्ट ये लगा लो कि आधे रेट पे आपको यहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। वीर अभी स्टार्ट करते हैं, स्टार्ट करते हैं दीक्षा, अभी स्टार्ट करते हैं, डोंट वरी अबाउट दैट. और एसएससी इलाइट और सुपर इलाइट पर भी आपको 45% ऑफ मिलेगा, तो वो भी जिसको लेना है वो भी आप ले सकते हैं, 40% ऑफ है। कोड वही यूज करना है एक्समेस, ठीक है, एक्समेस ये कोड है और लिंक इससे जुड़ा हुआ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और याद रखिएगा तेईस से छब्बीस दिसंबर तक वैलिड है, क्योंकि पिछली बार भी ऐसा हुआ था, बहुत सारे स्टूडेंट्स के हाथ से निकल गया था ये मौका। 45% परसेंट ऑफ वाला तो वापस से आपके लिए आया है, तो कोशिश कीजिएगा कि 23 दिसंबर से लेकर 26 दिसंबर के बीच में आप लोग एनरोल कर लें रेलवेज के बैच में, RRB NTPC CBT 2 में और एसएससी के बैचेस में, ठीक है। आ, क्लास करते हैं स्टार्ट आज की फटाफट से। आपको बता दूं ये मेरा टेलीग्राम चैनल है शीतल शर्मा जीरो वन। आज का है हमारा डे एट, इसमें हम करते हैं सीबीटी टू और ग्रुप डी के लिए तैयारी, ठीक है। कैसे मिलेगा? मिलेगा आपको कोड लगाना है उसमें, ठीक है, एक्समेस कोड लगाना है, एक्समेस कोड लगाना है, ठीक है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, जैसे ही आप वहां पर जाएंगे साइट पर तो आपको पता लग जाएगा। गुड मॉर्निंग अमन। चलिए पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ रहा है, ये रहा। डेली मेरी क्लास होती है सुबह ग्यारह बजे, शीतल शर्मा मैम मेरा नाम है और जीएस की फैकल्टी हूँ मैं। डेली जीएस की क्लास होती है सुबह ग्यारह बजे। सभी लोग इसको लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को अगर पहली बार आप आए हैं तो। वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, who was the first king presided the court of Kannauj? पहला कन्नौज के दरबार की अध्यक्षता करने वाला प्रथम राजा कौन था? अब आंसर करिए क्या होगा। ऑप्शन है आपके समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त, हर्षा और कनिष्का। अब कन्नौज नाम सुन के तुम लोगों के दिमाग में कुछ कुछ चीजें आई होंगी, है ना, कुछ कुछ चीजें आई होंगी और पूरा वहां से शेरशाह सूरी से लेके हुमायूं तक सब तुम्हारे दिमाग में घूम गया होगा जैसे ही तुमने कन्नौज नाम पढ़ा। लेकिन यहाँ पर तो ये है कि भाई दरबार की अध्यक्षता, यानी कि कन्नौज के दरबार की अध्यक्षता सबसे पहले कौन से किंग ने की, तो यहाँ पर आंसर ऑलमोस्ट सभी का करेक्ट आ रहा है। प्रवीण, दीपेंद्र, प्रमोद, रागिनी, अमन कुमार, बहुत अच्छे। करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा हर्षवर्धन। राजा जो हर्षवर्धन है, हर्षा के नाम से भी जिन्हें जाता जाना जाता है, वर्धन राजवंश के ये क्या रहे, ये किंग रहे, शासक रहे। तो ये सबसे पहले ऐसे राजा थे जिन्होंने कन्नौज के दरबार की अध्यक्षता की। अगर मैं आपसे पूछूं कि ये जो हर्षवर्धन रहे, तो वर्धन जो डायनेस्टी है यानी कि वर्धन राजवंश है, उसकी स्थापना किसने की, उसकी स्थापना करने वाले कौन थे? हर्षवर्धन जो है ये वर्धन राजवंश के राजा थे, तो वर्धन राजवंश की स्थापना करने वाले का नाम क्या होगा? फटाफट से बताएंगे सभी लोग, फटाफट से कमेंट बॉक्स में सभी लोग बताएंगे क्या होगा आंसर। जिसको भी यहाँ पर oliveboard एप्लीकेशन ऐप अगर आपको डाउनलोड करनी है तो उसका लिंक भी आपको कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है, तो वो भी आप कर सकते हैं। वीर स्टार्ट हो चुका है सेशन, आप कहाँ पर हो? <laughs> आप कितना पीछे चल रहे हो? बहुत अच्छे। क्या होगा करेक्ट आंसर? करेक्ट आंसर होगा प्रभाकर वर्धन। कौन है प्रभाकर वर्धन जो है, इसने किसकी स्थापना की? इसने स्थापना की कौन से राजवंश की? वर्धन राजवंश की। कौन से ईयर में की? तो याद रखिएगा पाँच सौ अस्सी सीई में किसकी स्थापना की? प्रभाकर वर्धन ने वर्धन डायनेस्टी की। इसके बाद में इसकी मृत्यु जब हो जाती है छह सौ पाँच में, ठीक है, कब हो जाती है? छह सौ पाँच में। तो छह सौ पाँच से लेके छह सौ छह सीई तक कौन राजा बनता है? आंसर करिए क्या होगा। प्रभाकर वर्धन के बाद में कौन राजा बनता है छह सौ पाँच से लेके छह सौ छह तक? तो याद रखिएगा जो सबसे बड़ा बेटा होता है प्रभाकर वर्धन का, जिसका नाम क्या होता है? राज्यवर्धन। क्या नाम होता है? राज्यवर्धन नाम होता है। वो क्या करता है? वो इसकी अध्यक्षता करता है।
कि कौन सी जगह है जो राजधानी बनती है, कौन सी जगह को राजधानी बनाया जाता है बाय राज्यवर्धन, तो आंसर क्या होगा? राज्यवर्धन कौन सी राजधानी बनाता है, तो याद रखिएगा थानेश्वर। क्या नाम होगा? थानेसर। थानेसर ये कहाँ पर पड़ती है? ये कुरुक्षेत्र हरियाणा में पड़ती है अभी के टाइम में, ठीक है, प्रेजेंट टाइम में ये हरियाणा में पड़ती है। थानेश्वर नाम की जो जगह है ये क्या होती थी? इसकी कैपिटल यानी कि राजधानी होती थी। उसके बाद में 606 सीई से कौन राजा बनता है? राजा बनता है हर्षवर्धन। हर्षवर्धन कौन होता है राज्यवर्धन का? तो छोटा भाई होता है। कौन होता है? छोटा भाई होता है, ठीक है। यहाँ पर बहुत सारी उतार चढ़ाव आए थे कि जो इनकी बहन थी और इनका जीजा था उसके ऊपर शंकना का क्या नाम था, शनाका नाम था, शमाका नाम था, उसने क्या किया था, उनके ऊपर अटैक कर दिया था, उसको मार दिया था, इनका जो जीजा था उसको मार दिया था। और उसके बाद में आ, जो इनकी बहन थी राजश्री उसको कैप्चर कर लिया था। उसके बाद में ये राज्यवर्धन लड़ने जाता है तो इसकी भी मृत्यु कर देते हैं, वो इसको भी मार देता है। और इनकी जो बहन होती है राज्यश्री, वो जो आपका मध्य भारत होता है यानी कि सेंट्रल इंडिया, एमपी वगैरह वाला क्षेत्र, उसमें वो जंगलों में भाग जाती है और किसी तरीके से अपनी जान बचा लेती है। अब यहाँ ऑप्शन है आपके समुद्रगुप्त और चंद्रगुप्त। समुद्रगुप्त का उपनाम क्या है आप बताएंगे मुझे, क्या होगा समुद्रगुप्त का उपनाम क्या होगा? आप सभी लोग मुझे बताएंगे। वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक एंड शेयर करते रहिए। आंसर करिए क्या होगा, समुद्रगुप्त का उपनाम क्या होता है, क्या बोला जाता है? कल ही बताया था मैंने आपको, इन्हें बोला जाता है Napoleon of India. Napoleon of India क्यों कहा जाता है? क्योंकि आपको पता है एक नेपोलियन बोनापार्ट थे जिन्हें खुद क्या कहा जाता था, तो नेपोलियन बोनापार्ट को बोला जाता था द लिटिल मैन, क्योंकि हाइट में थोड़े छोटे थे, है ना, हाइट में छोटे थे लेकिन काम बहुत बड़े बड़े थे। तो एक तो बोला जाता था द लिटिल मैन यानी कि छोटा आदमी, है ना, छोटे कद वाला आदमी। दूसरा नेपोलियन बोनापार्ट को क्या बोला जाता था? मैन ऑफ डेस्टिनी, यानी कि जहां भी जाएगा ये आदमी जीत के आएगा, यानी कि इसके साथ किस्मत चलती है, मैन ऑफ डेस्टिनी है ये। अब यहां पर अगर आपसे पूछूं चंद्रगुप्त दिया हुआ है, अगर मैं कहूं चंद्रगुप्त प्रथम ने अपने आप को कौन सी उपाधि दी, कौन सा टाइटल दिया, तो आंसर क्या होगा फटाफट से बताइए, आंसर बताइए क्या होगा। गुड मॉर्निंग नीतू कुमार, कैसे हैं आप? <clears throat> ये कोई क्वेश्चन नहीं है पूछने के, क्वेश्चन पूछने हैं तो कुछ मीनिंगफुल पूछो जिससे तुम्हारा एग्जाम क्लियर हो, ये क्वेश्चन है नहीं, ठीक है। क्या होगा? महाराजा अधिराज। क्या होगा? महाराजा अधिराज का टाइटल कौन देता है? चंद्रगुप्त प्रथम को मिलता है। अगर वही कहूं चंद्रगुप्त द्वितीय को क्या बोला जाता था, चंद्रगुप्त द्वितीय को क्या बोला जाता था, तो याद रखिएगा इनको बोला जाता था विक्रमादित्य। क्या बोला जाता था? विक्रमादित्य। अब तीसरा जो ऑप्शन जो यहाँ पर करेक्ट आंसर था हर्षा, यानी कि हर्षवर्धन। हर्षवर्धन के ऊपर कौन सी जीवनी लिखी और किसने लिखी, तो आंसर क्या होगा? तो आंसर होगा हर्षवर्धन के ऊपर जो जीवनी है उसका नाम क्या है? हर्षचरिता। क्या नाम है? हर्षचरिता। किसने लिखी है? बाण भट्ट ने लिखी है। किसने लिखी है? बाण भट्ट ने लिखी है। और इसके टाइम पर हर्षवर्धन, राजा हर्षवर्धन के समय पर कौन सा चीनी यात्री था जो भारत में आया, तो याद रखिएगा उसका नाम क्या होगा, उसका नाम हुआ, होगा ह्यूएन सांग। क्या होगा, ह्यूएन सांग नाम का चीनी यात्री था, वो कहाँ आया था, भारत में आया था और काफी साल संस्कृत पढ़ के यहाँ से गया था। तब चाइनीज में जाके उसने ट्रांसलेशन किया था, यहाँ का जो हर्षचरिता है उसके बारे में काफी कुछ चीजें उसने संस्कृत से चाइनीज में ट्रांसलेट की थी। कनिष्का किसके लिए फेमस है, कनिष्का किसके लिए फेमस है, तो याद रखिएगा जो सिल्क रूट हम सुनते हैं ना, सिल्क रूट जो हम सुनते हैं उसका फाउंडर किसे कहा जाता है, कनिष्का को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है, in which year the university of Travancore was establish, यानी कि त्रावणकोर का जो विश्वविद्यालय है उसकी स्थापना कब हुई, तो आंसर करिए क्या होगा। सभी लोग वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो। आ, आंसर करिए यहाँ पर क्या होगा, आंसर करिए इधर क्या होगा। तो याद रखिएगा जो यूनिवर्सिटी ऑफ त्रावणकोर है, अच्छा ये जो त्रावणकोर का एरिया है ये किस तरफ पड़ता है, तो याद रखिएगा त्रावणकोर आपका जो ब्रिटिशर्स के टाइम पर ये प्रिंसली स्टेट होता था ब्रिटिश राज की, ठीक है। क्या होता था, ये जो प्रांत होते थे ना, छोटे छोटे प्रांत होते थे, तो उन प्रांतों में ये किसके पास था, ये ब्रिटिश राज के पास में था। लेकिन हम अगर पूछे कि यूनिवर्सिटी ऑफ त्रावणकोर है ये इस्टेब्लिश कब हुई और इसकी स्थापना यानी कि फाउंडर यानी कि संस्थापक का नाम क्या था, किसने इसकी स्थापना की, इसके संस्थापक का नाम क्या था, संस्थापक का नाम क्या था, तो आंसर क्या होगा, तो याद रखिएगा फाउंडर कौन थे इसके, तो वहां के त्रावणकोर का जो उस वक्त पर राजा रहे, नाम क्या था, बहुत लंबा नाम है, थिरुनेर चित्तरई थिरुनेर, और लास्ट में था बालारामा, बालरामा वर्मा, बस ये याद रख लेना, बालरामा वर्मा, ये काफी प्रोमिनेंट होते थे त्रावणकोर के एरिया में उस वक्त पे ये राजा थे जब ब्रिटिश राज चल रहा था। और 1937 में इसकी क्या की गई, स्थापना की गई। प्रेजेंट डे में, प्रेजेंट डे में यानी कि वर्तमान में अगर कहूँ कि त्रावणकोर का जो एरिया है वो कौन से इसमें एरिया में पड़ता है, तो आंसर करिए क्या होगा। गुड मॉर्निंग प्रफुल्लिया, कैसे हैं आप, ठीक है। तो याद रखिएगा त्रावणकोर का जो एरिया है वो पड़ेगा आपका साउदर्न, साउदर्न केरला का एरिया है और कुछ एक एरिया तमिलनाडु का भी इधर पड़ता है इसके अंदर, लेकिन जनरली किसमें पड़ता है, केरला में। इसके फर्स्ट चांसलर भी कौन बने, इसके फर्स्ट चांसलर यानी कि जो आपका होता है ना मेन होता है, फर्स्ट चांसलर कौन बनते हैं, तो याद रखिएगा वो भी यही बने बालाराम वर्मा। वो भी इसके पहले यानी कि जो इसको हेड करते हैं चांसलर बनते हैं वो कौन बनते हैं, बालारामा वर्मा बनते हैं, ठीक है। और अभी के नाम से ये यूनिवर्सिटी ऑफ केरला के नाम से भी जाना जाता है, यूनिवर्सिटी ऑफ केरला के नाम से भी, केरल की यूनिवर्सिटी के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, in which year the first postal stamp was introduce first, यानी कि सबसे पहली बार पोस्टल स्टैम्प यानी कि डाक टिकट सबसे पहली बार कब पेश किया गया था। पहला क्वेश्चन तो ये हो गया कब पेश किया गया था। दूसरा क्वेश्चन ये भी पूछ सकता है ना कि कौन से देश में, कौन सी कंट्री में सबसे पहली बार पेश किया गया, तो आंसर क्या होगा। दो चीजें बतानी है, सबसे पहले कब पेश हुआ और कौन सी कंट्री थी इसको आ, पेश करने वाली, तो आंसर क्या होगा। अब आशीष का आंसर आता है 1855, गौरव कह रहे हैं 1855 होगा, सुमिता कह रही है 1855 होगा, लेकिन यहाँ पर आंसर जो है वो थोड़ा डिफरेंट है जो आप कह रहे हैं। आंसर क्या होगा यहाँ पर, करेक्ट आंसर होगा 1840, यानी कि 1840 में एक मई एक मई 1840 में क्या होता है, सबसे पहली फर्स्ट एडहेसिव, एडहेसिव का मतलब क्या होता है, जो चिपकने वाली होती है ना, एडहेसिव क्या होता है, फर्स्ट एडहेसिव यानी कि चिपकने वाली, कागज को चिपका भी सकते हैं, है ना, पेस्ट भी कर सकते हैं। तो फर्स्ट एडहेसिव यहाँ पर पोस्टल स्टैम्प, पोस्टल स्टैम्प यहाँ पर इंट्रोड्यूस की गई। अगर आप में से कोई भी ऐसा स्टूडेंट है जो नाइन्टीज़ बॉर्न है और जिसने गाँव गाँव वाला एरिया देखा है, अगर आप गाँव से बिलोंग करते हैं, आपने गाँव वाला एरिया देखा है, तो आपको पता होगा कि उसमें ना पहले क्या होता था कि ये पेपर टाइप होता था और उसके पीछे एक ग्लू लगा के, और अगर कोई पोस्ट ऑफिस के आसपास कभी गया हो, पोस्ट ऑफिस में गया हो, तो उसको पता होगा कि ये किस टाइप की एडहेसिव पोस्टल स्टैम्प होती थी। तो याद रखिएगा सबसे पहले ये कौन सी जगह पर लॉन्च हुई, तो ये लंदन यूके में हुई। कहाँ पर हुई, यूनाइटेड किंगडम में हुई। और ये है कौन सी, इसका नाम याद रखिएगा पेनी ब्लैक नाम से। किस नाम से, पेनी ब्लैक नाम से। तो वहां पर क्या होता है, जैसे हमारे यहाँ पर आ, सिक्के होते थे ना, अठन्नी चवन्नी, तो वहां पर चेंज जो होता है उसको क्या बोलते हैं, पेनी बोलते हैं। तो वन पेनी का यहाँ पर क्या चलाया गया, पोस्टेज स्टैम्प चलाया गया, डाक टिकट चलाया गया। और जो ये इमेज थी ये किसकी थी, इस पे विक्टोरिया की थी। किसकी इमेज थी, क्वीन विक्टोरिया की इसके ऊपर फोटो थी। पेनी ब्लैक क्या था, ये नाम था उस पोस्टल स्टैम्प का और इस टाइप का दिखता था। यूके में सबसे पहले हुआ, इसके बाद में और भी बहुत सारे देश थे जहां पर चलाया गया, जैसे कि आपका स्विट्जरलैंड में भी इसके तीन चार साल बाद ही स्विट्जरलैंड, ब्राजील और उसके बाद में यूएसए में भी पोस्टल स्टैम्प वो इंट्रोड्यूस किए गए। ठीक है, तो करेक्ट आंसर क्या होगा, एक मई 1840। नेक्स्ट है the fort at Pulicat was built by. Pulicat का जो किला है वो किसके द्वारा बनवाया गया, तो आंसर करिए यहाँ पर क्या होगा। सभी लोग यहाँ पर आंसर करेंगे क्या होगा, और जोरदार तरीके से वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा सभी के सभी लोग। अच्छा, पुलिकट जब नाम आता है ना तो इससे बहुत सारी चीजें हमारे ना माइंड में रिकॉल होने लग जाती है। अब क्या क्या रिकॉल होगा, पहली तो यहाँ पर चीज मुझे बता दो कि इनमें से पुलिकट पर सबसे पहले, पुलिकट पर सबसे पहले कौन आया था, है ना। <clears throat> मैम आप हमसे गुस्सा है क्या? नहीं डिम्पल, बिल्कुल भी नहीं, गुस्सा नहीं है। अरे मैं सीरियस रहती हूँ ना, तो पता नहीं मेरे साथ बचपन से क्या है कि जब भी मैं सीरियस रहती हूँ तो लोगों को लगता है कि ये बहुत एरोगेंट है या ये बहुत गुस्से में है। ऐसा कुछ नहीं है, मेरा मेरी शक्ल ही ऐसी है, मैं क्या करूँ <laughs> कुछ कर नहीं सकती मैं अपनी शक्ल का, है ना। आंसर क्या होगा इधर, जो फोर्ट था यानी कि किला था पुलिकट में, वो किसने बनवाया, तो आंसर इधर क्या होगा, तो याद रखिएगा आंसर होगा पोर्तुगीज यानी कि पुर्तगाली। क्या होगा, पोर्तुगीज यानी कि पुर्तगाली। अरे नहीं है, बहुत गुस्से में नहीं है भाई।
अरे नहीं नहीं, ठंड से भी परेशान नहीं हो, आप कह रही हो गुस्से में नहीं हो, जबरदस्ती तुम गुस्सा कराओगे, ठीक है। पोर्तुगीज थे यानी कि जो पुर्तगाली थे, उन्होंने सबसे पहले क्या किया, पुलीकट पर एक ट्रेडिंग पोस्ट बनवाया, यानी कि व्यापार के लिए, व्यापार के लिए एक पोस्ट बनवाया, एक जगह बनवाई, एक स्थल बनवाया व्यापार के लिए, ठीक है, ट्रेडिंग पोस्ट बनवाया। कौन से ईयर में बनवाते हैं, तो याद रखिएगा वो ट्रेडिंग पोस्ट ये लोग बनवाते हैं पंद्रह सौ दो में। किसकी हेल्प लेते हैं, विजयनगर एम्पायर के जो उस वक्त शासक होते हैं उनकी हेल्प से, उनकी मदद से ये ट्रेडिंग पोस्ट वहां पर करते हैं। और कब तक इसको मेंटेन करते हैं, तो याद रखिएगा जब तक वहां पर डच नहीं आते हैं। सोलह सौ नौ में वहां पर जो डच होते हैं वो डच आके क्या करते हैं, इनको हरा देते हैं, इनको डिफीट कर देते हैं और उस पर क्या कर लेते हैं, अपना कब्जा कर लेते हैं। तो याद रखिएगा ट्रेडिंग पोस्ट पंद्रह सौ दो में पुलिकट में कौन बनवाते हैं, पोर्तुगीज बनवाते हैं। उस ट्रेडिंग पोस्ट के बाद में ही ये क्या बनवाते हैं, पुलिकट का किला भी बनवाते हैं। पुलिकट का किला भी उसी दौरान बनवाते हैं पुर्तगाली, जो बाद में सोलह सौ नौ में किसके द्वारा छीन लिया जाता है, वो छीन लिया जाता है डच के द्वारा। पुलिकट जो एरिया है ये भारत के कौन से राज्य में पड़ता है, तो आंसर करिए क्या होगा। अब मैं ना हर वक्त हंसते हुए तुम्हें पढ़ाऊंगी ताकि तुम लोगों को ये ना लगे कि <laughs> मैं गुस्से में हूँ, तो हर वक्त बिना बात भी मैं हंसते हुए पढ़ाऊंगी, तो ये मत सोचना कि मैम पागल हो चुकी है, मैम का दिमाग खराब हो चुका है। तो तुम लोगों का दिमाग खराब ना हो इसलिए कोई बात नहीं, मैं स्टूपिड लग लूँगी, कोई दिक्कत नहीं है। वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो। और साथ में टेलीग्राम चैनल है ना ये मेरा शीतल शर्मा जीरो वन, इसको भी ज़रा ज्वाइन कर लेना, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करिए ज़रा क्या होगा। Nagarjuna inscription provide information about, Nagarjuna जो शिलालेख है इनके निम्नलिखित में से किसके बारे में जानकारी प्रदान करता है, ठीक है। पहला आपको ऑप्शन दिया हुआ है जैनिज्म, दूसरा है बुद्धिज्म और तीसरा है ब्राह्मणिज्म, यानी कि जैन धर्म के बारे में, बौद्ध धर्म के बारे में या फिर ब्राह्मण धर्म के बारे में। तो आंसर करिए क्या होगा। गुड मॉर्निंग धरा सिंह, कैसे आप? <clears throat> आंसर करिए क्या होगा। पहले तो मुझे दारा सिंह दिखा, <laughs> धरा सिंह का नाम मुझे दारा सिंह दिखा, मैंने कहा लो भाई हो गया कमाल, मतलब मैंने तो गुस्सा किया भी नहीं था, अननेसेसरी खामा खा दारा सिंह और आ गए हैं। आंसर करिए इधर क्या होगा। एक तो ना बहुत डर लगता है ऑनलाइन में, फिर भी नहीं लगता, ऑफलाइन में तो बड़ा रहता था। बच्चे मतलब कभी भी कुछ भी बोलने लग जाते थे और किसी को कुछ कह दो तो बड़ा डर रहता था, इसलिए कुछ ज़्यादा कहते भी नहीं थे। ऑनलाइन में फिर भी ठीक है, मैं अपने घर तुम अपने घर, कोई दिक्कत नहीं है। नेगेटिव बात यह है कि फिर बच्चे कुछ भी कह के चले जाते हैं, तब थोड़ी शर्म तो रखते थे, अब वो भी नहीं है, ठीक है। आंसर करिए इधर क्या होगा। नागार्जुन इंस्क्रिप्शन किसके बारे में बताता है, तो याद रखिएगा इसमें दो चीजें होती है, ठीक है। एक तो आपको यहाँ पर नागार्जुन कोंडा दिखेगा, क्या दिखेगा, नागार्जुन कोंडा, जिसमें कोंडा का मतलब क्या होता है, तेलुगु में कोंडा बोलते हैं हिल्स को। किसको बोलते हैं, हिल्स, यानी कि पहाड़ी को क्या बोलते हैं, कोंडा बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर आंसर होगा करेक्ट बुद्धिज्म। ये जो नागार्जुन से जुड़ी हुई चीजें हैं, तो नागार्जुन क्या थे, नागार्जुन थे जो आपके ये थे बुद्धिस्ट स्कॉलर, यानी कि बौद्ध धर्म के ये विद्वान माने जाते थे, बौद्ध धर्म के ये विद्वान जाने जाते थे। तो इसी से, इन्हीं से जुड़े हुए जो बहुत सारी चीज़ें आई थी, तो उसमें पता चला एक तो यहाँ पर जो नागार्जुन वाला जो ये नागार्जुन कोंडा था, ये जो हिल्स थी, इनको विजयपुरी भी बोला जाता था। और दूसरी चीज़ ये पता चली कि ये कौन से विद्वान हुआ करते थे, ये विद्वान हुआ करते थे उसमें बौद्ध धर्म के, क्योंकि उस पर काफ़ी सारा जो शिलालेख था उसमें जो बातें लिखी हुई थी शिलालेख पर, वो किससे जुड़ी हुई थी, बौद्ध धर्म की जो टीचिंग्स हैं, बौद्ध धर्म की जो सीख है उससे जुड़ी हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, who laid the foundation of Portuguese power in India. अब ये क्वेश्चन थोड़ा सा ट्रिकी है, अब ये आपको बता रहे हैं कॉमन सेंस से कि आंसर क्या होगा। भारत में पुर्तगाली शक्ति है ना, पुर्तगाल आने का, पुर्तगालों की जो पुर्तगालियों की जो नींव है वो नहीं कह रहा, कह रहा है पुर्तगालियों की जो पावर है यानी कि शक्तियों की नींव है, यानी कि पुर्तगालियों के पास भी शक्तियां हैं, उसकी नींव रखने वाला इनमें से कौन था। ऑप्शन है आपके Vasco da Gama, Saint Thomas, Bartholomew Dias या फिर अल्फोंसो डी। आपको आंसर करना है यहाँ पर क्या होगा। एक तो मुझे सबसे पहले हम क्या पढ़ते हैं कि जो पुर्तगाली है ना, ये ये कब आए, पहला पुर्तगालियों का कोई भी बंदा था जो भारत के अंदर आता है, कहाँ पर आता है, किस जगह पर आता है, कौन से ईयर में आता है, ये चीज़ आप मुझे आंसर करेंगे। सबसे पहले तो आप मुझे आंसर करेंगे, ठीक है। आंसर क्या होगा इधर? <laughs> अल्फोंसो मैंगो। मुझे लगता है कि गौरव को सबसे ज़्यादा हंसी आ रही है। Gaurav Banerjee is laughing like, मतलब जैसा मुझे ये लोग आ, कोशिश कर रहे हैं मैं ऐसे हंसूं, उस हिसाब से मुझे गौरव का लग रहा है कि लाइक ज़्यादा होंगे तो मैम का गुस्सा कम हो जाएगा, लाइक करवाओ जल्दी से। बिल्कुल ये बात तो सच है, एकदम सही बोला आपने नवीन। नवीन अच्छे से मैम को समझ चुके हैं, ठीक है। यहाँ पर आंसर क्या होगा, बहुत अच्छे सभी लोग एकदम करेक्ट आंसर कर रहे हैं, वीर, प्रवीण, सुयश, सबका आंसर करेक्ट आ रहा है, बहुत अच्छे। क्या होगा, 1498 में सबसे पहला पुर्तगाली है वो कौन आता है, तो याद रखिएगा वास्को डी गामा आता है। कौन सा आता है, वास्को डी गामा आता है। अच्छा ये बताइए किस जरिए से आता है, कहाँ से आता है, यूरोप से इंडिया आता है, है ना, यूरोप से आता है इंडिया, किसके द्वारा, विया कौन सी cape, cape of, cape of आगे आप फिल करेंगे, कौन सी केप के थ्रू आता है, यूरोप से भारत जो आता है कौन से केप के थ्रू आता है, तो याद रखिएगा केप ऑफ गुड होप। क्या होगा answer, Cape of Good Hope के थ्रू कहाँ आता है, यूरोप से इंडिया आता है। कौन से तट पर उतरता है, तो याद रखिएगा कैलीकट पर उतरता है। कौन से कट के तट पर उतरता है, काफी तट कट हो गया है, ठीक है, मेरी खुद की जबान लड़खड़ा रही है, तो कैलीकट, ये जो आपकी कलीकट है इसके तट पर ये उतरता है 1498 में। अगर मैं आपसे यहाँ पर पूछूं कि जो आपका फर्स्ट गवर्नर होता है, फर्स्ट गवर्नर होता है वो कौन सा होता है, ठीक है, फर्स्ट गवर्नर होता है कौन सा होता है, या अगर आपसे पूछा जाए कि रियल फाउंडर कौन होगा, रियल संस्थापक कौन होगा पुर्तगाली की शक्तियों का, तो आंसर होगा अल्फोंसो। क्या होगा आंसर? अल्फोंसो आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। क्यों होगा? क्योंकि देखो इसने क्या किया था, इससे पहले ये किसको रिप्लेस करके बनता है गवर्नर, तो याद रखिएगा इससे पहले जो गवर्नर था वो कौन था, वो था अल्माइडा, है ना। पूरा नाम क्या है इसका? फ्रांसिस्को, फ्रांसिस्को डी अल्माइडा। ये क्या होता था? ये अल्मीना था, जो अल्माइडा था ये क्या होता था? ये गवर्नर होता था। इसको रिप्लेस करके अल्फोंसो कब गवर्नर बनता है? तो 1509 में कौन बनता है गवर्नर? इसको रिप्लेस करके तो बनता है इसकी जगह पर अल्फोंसो। अल्फोंसो क्या करता है? तो अल्फोंसो क्यों बोला जाता है कि ये शक्ति इसने दिखाई, क्योंकि इसने जो सुल्तान थे, बीजापुर के जो सुल्तान थे, उनको हराकर उनसे क्या कब्जा कर लिया था, जरा बताएंगे मुझे। अल्फांसो ने बीजापुर के जो सुल्तान थे उनको हराकर किसको अपने कब्जे में ले लिया? आंसर क्या होगा? किसको अपने कब्जे में ले लिया, तो आंसर क्या होगा? बहुत अच्छे, गोवा पर अधिकार, बिल्कुल सही वीर, एकदम सही। तो क्या होगा? गोवा को कैप्चर कर लिया किसने? अल्फोंसो ने। इसीलिए बोला जाता है कि जो अल्फोंसो जब आया ना, तो एक्चुअल में पुर्तगालियों की शक्ति है ना भारत के अंदर तब दिखने को मिली कि उसने आते ही किसको हरा दिया, सुल्तान थे जो बीजापुर के, उनको हरा दिया और गोवा को क्या कर लिया, कैप्चर कर लिया। अच्छा, आप में से कुछ कुछ मुझे कोई बता सकता है, एक तो पता नहीं क्या हो रहा है, मैं क्या बोले जा रही हूँ <laughs> ठीक है, गोवा को पुर्तगालियों से इंडिया ने कब फ्री कराया, कौन से ईयर में गोवा पूरी तरीके से पुर्तगालियों से फ्री हो जाता है? When was Goa freed from Portuguese? Answer करिए क्या होगा। सभी लोग यहाँ पर आंसर करेंगे कि एक्चुअल में कौन सी डेट को जो गोवा है पूरी तरीके से लिबरेट हो गया था पोर्तुगीज से। तो याद रखिएगा ये भी चीज़ मैं तुम्हें बता चुकी हूँ, नाइनटीन सिक्सटी वन में, 19 दिसंबर 1961 में जो आपका गोवा है वो पूरी तरीके से किससे फ्री करा लिया। हमें स्वतंत्रता तो मिल गई, लेकिन जो पोर्तुगीज रूल है वो कब एंड हुआ, 1961 में एंड हुआ। लेकिन अगर मैं कहूँ गोवा को स्टेट का दर्जा, यानी कि राज्य का, पूर्ण एक राज्य का दर्जा, यानी कि गोवा की जो स्टेटहुड ऑफ गोवा है वो कब मिली? आंसर करिए फटाफट कमेंट बॉक्स में। गोवा का स्टेटहुड के रूप में कब मनाया जाता है? तो याद रखिएगा 30 मई 1987 में। 30 मई 1987 को क्या मनाया जाता है? 1987 में गोवा को एक पूर्ण राज्य का क्या मिलता है, दर्जा मिलता है। Next question, hyperplasia means, hyperplasia का क्या अर्थ है? वीडियो पसंद आ रहा है तो सभी लोग लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा यहाँ पर, एंड आंसर करिए क्या होगा। Abnormal increase in number of cells and increase in the size of a cell, excessive motility of a muscle या फिर वोरेशियस ईटिंग। कहने का मतलब यह है कि हाइपरप्लेशिया क्या होता है, जब कोशिकाएं जो हैं यानी कि सेल्स हैं, कोशिकाएं जो हैं उसकी संख्या में असामान्य वृद्धि होती है, मतलब बढ़े जा रही है। या फिर जो हमारा सेल होता है, कोई एक कोशिका होती है, उसके आकार में, उसके साइज में वृद्धि हो जाती है, या फिर मांसपेशियां हैं उनमें अत्यधिक गतिशीलता होती है, या फिर भूख से खाना खाने में, मतलब बहुत ज़्यादा खाना खाने में हाइपरप्लेशिया कहते हैं। तो आंसर इधर क्या होगा, तो याद रखिएगा हाइपरप्लेशिया ना एक बिगिनिंग बोला जाता है कि कैंसर होने की एक बिगिनिंग को भी हो सकते हैं, इसको मान सकते हैं। अगर हाइपरप्लेशिया बहुत ज़्यादा टाइम तक रहता है किसी इंसान के अंदर तो उसको कह सकते हैं हम कि उसके अंदर कैंसर की डेवलपमेंट की ये फर्स्ट स्टेज मानी जाती है। यानी कि क्या होने लग जाए, एबनॉर्मल इंक्रीज होने लग जाए इन नंबर ऑफ सेल्स। तो आंसर इधर करेक्ट क्या होगा, आंसर करेक्ट होगा ए, यानी कि बहुत ज़्यादा मात्रा में कोई एक ऑर्गन है आपका, ठीक है, कोई एक ऑर्गन है या कोई एक टिश्यू है, कोई एक कोशिका या सेल है जिसमें क्या हो रहा है, जिसके अंदर बहुत सारे जो नंबर ऑफ सेल्स है, कोशिकाएं हैं, वो क्या हो रही हैं, वो बहुत ही ज़्यादा, मतलब नॉर्मल नहीं है, एबनॉर्मल तरीके से, यानी कि वृद्धि बहुत ज़्यादा हो रही है, तो वो किसका इंडिकेट करता है, हाइपरप्लेशिया को। इसका डायग्नोस कैसे होता है, इसको पता कैसे चलता है, तो बायोप्सी से पता चलता है, बायोप्सी से पता चलता है। अच्छा, दो चीज़ें होती है, एक होती है बायोप्सी, एक होती है ऑटोप्सी। ऑटोप्सी क्या होती है कि जब मरने के बाद किसी की कोई चीज़ एग्जामिन की जाए, यानी कि कोई इंसान मृतक है और उसके अंदर ना चीज़ों को जानने की कोशिश की जा रही है कि उसकी मृत्यु किस हिसाब से हुई, क्या हुई, तो वो माना जाता है मरणोपरांत जो चीज़ होती है, मरणोपरांत किसी इंसान के अंदर अगर कोई चेक किया जाता है, उसकी बॉडी में कुछ चेक किया जाता है, तो ऑटोप्सी बोला जाता है। और अगर उसके जीवित रहते हुए ही उसके शरीर का कोई भाग लेके उसको टेस्ट किया जाता है तो वो क्या कहलाता है, वो कहलाता है आपका बायोप्सी, ठीक है। तो याद रखिएगा यहाँ पर इसका जो डिटेक्टमेंट है, यानी कि इसको कैसे पता लगता है कि उसको हाइपरप्लेशिया हो रहा है कि नहीं, कैंसर हो रहा है कि नहीं, तो बायोप्सी से पता लगता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, natural radioactivity was discovered by. अब आंसर करना है आपको यहाँ पर क्या होगा, प्रा, प्राकृतिक रेडियोधर्मिता की खोज किसके द्वारा की गई। तो अगर आप लोगों को पता होगा तो इससे जुड़े हुए जो रेडियो एक्टिविटी से जुड़े हुए काफ़ी लोगों का नाम है, है ना। नोबेल प्राइज भी रेडियो एक्टिविटी में जो मिला हुआ है वो भी काफ़ी लोगों ने साथ में शेयर किया है। अब आपको आंसर करना है यहाँ पर क्या होगा। बहुत अच्छे आंसर ऑलरेडी करेक्ट आने लगा है। वीर, ओमपाल, प्रमोद, गौरव, दीपेंद्र का आंसर करेक्ट है। राहुल गणेश बी कॉन्सेंट्रिक, बड़ा नाम है राहुल गणेश जी आपका, ठीक है। अगर आपकी पहली क्लास है तो प्लीज़ डेली मेरी क्लास होती है जीएस की सुबह 11 बजे, डेली अटेंड कीजिए। ऐसे ही बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन हम करते हैं। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए। आंसर क्या होगा, आंसर होगा हेनरी बेक्वेरल। बिल्कुल सही आंसर है आपका हेनरी बेक्वेरल। अच्छा, हेनरी बेक्वेरल जो है ये कहते हैं कि इनको, इन्होंने ना एक्सीडेंटल डिस्कवरी की थी, यानी कि ये वो कोई खोज कर नहीं रहे थे, अपने आप क्या हुआ कि इन्होंने देखा जो यूरेनियम सॉल्ट्स हैं उनके उधर इन्होंने देखा कि जब लाइट जो पड़ती है तो उसमें एक अलग टाइप की रेडिएशन निकलती है। तो इनको पहले लगा कि ये एक्सरे टाइप है, यानी कि ये एक्सरेज हैं जिसको हम फोटोग्राफिक यूज के लिए भी उसको ले सकते हैं। लेकिन बाद में इनको रियलाइज होता है कि ये जो रेडिएशन थी ये एक्सरे की रेडिएशन से थोड़ी डिफरेंट थी, जिसमें उन्होंने इसको क्या नाम दिया, इसको नाम दिया रेडियो एक्टिविटी। यानी कि इन्होंने बोला ये किस टाइप की रेडियो रेडिएशंस है, तो ये रेडियो एक्टिविटी है। तो हेनरी बेक्वेरल ने 1896 में इस चीज़ की एक्सीडेंटल खोज हो चुकी थी, है ना। उसके बाद में क्या होता है कि 1902 में दो लोग और हैं जो रेडियो एक्टिविटी पर काम करते हैं, हेनरी बेक्वेरल के दिए हुए रेडिएशन, बेक्वेरल रेडिएशन के ऊपर। किस पे काम करते हैं? बेक्वेरल रेडिएशन के ऊपर काम करते हैं ये लोग। नाम क्या था इनका, तो याद रखिएगा नाम होगा पियरी एंड मैरी क्यूरी। क्या नाम होगा? Pierre and Marie Curie. तो इसी के लिए इन तीनों को बेक्वेरल रेडिएशन पर ये काम करते हैं, ठीक है। उसमें जो खोज होती है तो इसी के लिए 1903 में जो नोबेल प्राइज है वो दो भागों में बांटा गया, यानी कि 50% जो श्रेय है, जो 50% शेयर है वो किसको गया, वो गया हेनरी बेक्वेरल को। बात कर रही हूं मैं नोबेल प्राइज की, ठीक है, किसकी बात कर रही हूँ, नोबेल प्राइज की। तो 50% जो शेयर गया वो गया हेनरी बेक्वेरल को, और बाकी जो आधा हिस्सा था कौन से बच्चा लोगों का था, तो 50% शेयर में कौन थे, पियरी और मैरी क्यूरी थी, क्योंकि ऑलरेडी किसके ऊपर वर्क किया था इन्होंने, बेक्वेरल रेडिएशन के ऊपर वर्क किया था, इसलिए ये इन लोगों में बांटा गया, आधा हेनरी बेक्वेरल को और आधा पियरी और मैरी क्यूरी बच्चा लोगों को। अब यहाँ पर आपको ये तो पता लग गया नोबेल प्राइज में इनको मिला है। अच्छा, रदरफोर्ड जो यहाँ पर दिया हुआ है ये किससे रिलेटेड है? बिल्कुल सही अमन, बिल्कुल सही, ठीक है। रदरफोर्ड है ये किसकी डिस्कवरी से रिलेटेड है, तो याद रखिएगा प्रोटॉन की जो डिस्कवरी है वो किसने की। अच्छा ये बताइए प्रोटॉन की डिस्कवरी है वो किसने की, तो आंसर करिए यहाँ पर क्या होगा। प्रोटॉन की बात करें तो इलेक्ट्रॉन को भी मत भूलना, प्रोटॉन का बता रहे हो तो इलेक्ट्रॉन का भी बताना, तो आंसर करिए क्या होगा। प्रोटॉन की डिस्कवरी कौन करता है? दो चीजों की डिस्कवरी करता है रदरफोर्ड, अर्नस्ट रदरफोर्ड, इनका पूरा नाम है अर्नस्ट रदरफोर्ड, और ये डिस्कवरी करते हैं प्रोटॉन की, और दूसरा किसकी करते हैं, न्यूक्लियस की डिस्कवरी भी कौन करते हैं, रदरफोर्ड करते हैं, है ना। और अब मैंने आपसे पूछा कि जो इलेक्ट्रॉन है वो उसकी डिस्कवरी कौन करता है, तो याद रखिएगा जे जे थॉम्सन। क्या नाम होगा, जे जे थॉम्सन नाम होगा। प्रोटॉन का पूछे तो याद रखिएगा अर्नस्ट रदरफोर्ड होगा। कौन सा होगा, अर्नस्ट रदरफोर्ड होगा। अब यहाँ पर जो मैरी क्यूरी है ये आपको पता है इन्होंने किससे जुड़ी हुई चीजें की, रेडियो एक्टिविटी से जुड़ी हुई है। ये रेडियो एक्टिविटी के ऊपर इन्होंने बहुत सारा काम किया है। हेनरी बेक्वेरल हमने कर लिया नेचुरल रेडियो एक्टिविटी इन्होंने डिस्कवर की। लेकिन अगर एनरिको फर्मी का पूछूं तो इनसे जुड़ा हुआ क्या होगा, एनरिको फर्मी किस चीज से जुड़े हैं, तो पहले तो याद रखना कि फर्स्ट न्यूक्लियर रिएक्टर जो बनाया गया, न्यूक्लियर रिएक्टर वो जो न्यूक्लियर आपके पावर प्लांट्स होते हैं उसमें न्यूक्लियर एनर्जी से जो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है उसके लिए जो रिएक्टर का यूज होता है न्यूक्लियर रिएक्टर, वो बनाने वाले कौन थे, एनरिको फर्मी थे।
कौन थे वो? एनरिको फर्मी थे, है ना। न्यूट्रॉन, हाँ बिल्कुल, ये तो मैंने पूछना ही भूल गई तुमसे, जो न्यूट्रॉन है उसकी खोज किसने की? न्यूट्रॉन है उसकी खोज किसने की? तो बहुत अच्छे, एकदम सही आंसर होगा किसने की? चैडविक ने की। किसने की? चैडविक ने की। यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा? यहाँ पर आपसे पूछा था नेचुरल रेडियो एक्टिविटी, तो होगा हेनरी बेक्वेरल। अच्छा, नोबेल प्राइज भी दिया हुआ है, तो क्या मैं आप लोगों से ये पूछ सकती हूँ कि नोबेल प्राइज सबसे पहली बार कौन से ईयर में दिया जाने लगा और भारत के ऐसे कौन से प्राप्तकर्ता थे, कौन से ऐसे फर्स्ट रेसिपिएंट रहे जिन्हें नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया? तो याद रखिएगा नोबेल प्राइज जो दिया जाता था वो सबसे पहले कौन से ईयर में दिया जाने लगा? 1901 से दिया जाने लगा। किस में दिया जाने लगा? 1901 में दिया दिया जाने लगा। और 1903 में ही किसको मिल जाता है? ये मिल जाता है Henri Becquerel, Pierre and Marie Curie को मिल जाता है, और भी बहुत सारे लोगों को मिलता है। जब स्टार्टिंग में ये था तो नोबेल प्राइज दिया जाता था फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी नहीं होगा, वो होगा मेडिसिन या फिर फिजियोलॉजी, ठीक है, उसको बोलते थे मेडिसिन या फिर फिजियोलॉजी। लिटरेचर में दिया जाता था, और किस में दिया जाता था? जो आपका इकोनॉमिक्स है, पीस में दिया जाता है, शांति में दिया जाता है। और जो इकोनॉमिक्स है उसमें कब दिया जाने लगा? तो याद रखिएगा 1968 में दिया जाने लगा। उससे पहले इकोनॉमिक्स यानी कि अर्थशास्त्र में नहीं दिया जाता था, ठीक है। भारत पहले ऐसे कौन से भारतीय थे जिन्हें नोबेल प्राइज मिला? तो याद रखिएगा रविंद्रनाथ टैगोर को मिला 1913 में। किसमें? साहित्य क्षेत्र में। कौन सी किताब के लिए? गीतांजलि के लिए। ये कोई बात नहीं, हम आगे भी पढ़ लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है fungi that grow on bark are said to be, यानी कि किसी पेड़ की जो छाल होती है, छाल क्या होती है? जैसे अगर मैंने यहाँ पर ये ड्रॉ किया, ठीक है, ये क्या है? ये एक पेड़ है, ठीक है, ये एक पेड़ है और ये क्या है? ये है बार्क, ठीक है, ये क्या है? बार्क है। तो ये क्या है? छाल है। इसके ऊपर जो फंगी लगती है, आपने देखा होगा ना, कवक लगता है, यानी कि हरी हरी सी और वाइट वाइट सी ऊपर, इसके ऊपर एक लेयर चढ़ जाती है फंगस की, तो उसको क्या बोलते हैं? जाइलोफाइलस, सेक्सीकोलस या फिर कॉप्रीफिलस या फिर कॉर्टिकोलस। आंसर करिए इधर क्या होगा। तो अब ऑप्शन जो है वो डिवाइड हो चुके हैं दो खेमे में, कुछ लोग बोल रहे हैं सी होगा, कुछ लोग बोल रहे हैं डी होगा, है ना। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या होगा? जीतते कौन है? जीतते हैं वो जिन्होंने आंसर किया है यहाँ पर डी। करेक्ट आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा कोर्टिकोलस। कोर्टिकोलस क्या होता है? कोर्टिकोलस होता है बेसिकली जो भी फंगी होती है, फंगस होती है, कवक होता है, जो किसके ऊपर होता है? बार्क यानी कि तने के ऊपर होता है, किसी भी एक बार्क यानी कि तने के ऊपर, पेड़ का, किसी भी पौधे की जो छाल होती है उसके ऊपर जो फंगस लगती है उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं कॉर्टिकोलस, छाल के ऊपर, ठीक है। अब मैं अगर कहूँ कि कॉप्रीफिलियस, जो लोग बोल रहे थे सी, ये किसके ऊपर लगता है? तो याद रखिएगा कॉप्रोफिलियस लगता है एनिमल डंग के ऊपर।
यानी कि जैसे आप देखते हैं ना गोबर वगैरह, ये जो एक्सक्रीट मटेरियल होता है, एनिमल डंग मतलब गोबर वगैरह, जैसे गाय भैंस का जो गोबर होता है या फिर जो बाकी एनिमल्स होते हैं उनका जो आ, वो एक्सक्रीट करते हैं जो मटेरियल, उसके ऊपर जो लगता है फंगस कवक लगती है, उसको बोलते हैं कॉप्रीफिलियस। फिर सेक्सीकॉलस क्या होता है, ये किसके ऊपर लगता है, तो जो आपके बड़े बड़े आपने देखा होगा ना, अगर हिल स्टेशन वगैरह पे गए होंगे है ना, तो उसमें बड़े बड़े पत्थर दिखे होंगे आपको। अगर कोई वैष्णो देवी गया होगा हिल स्टेशन के नाम पर, हमारे घर वाले ले जाते थे तीर्थ यात्रा कराने, यानी कि जब भी कहीं घूमने की बारी आती थी गर्मियों में तो हमारे ठिकाने एकदम सटीक होते थे। वैष्णो देवी, मथुरा, वृंदावन, ये चार पांच ऐसी जगह होती थी जिसमें से हमें पता होता है कि अब ये नहीं तो ये होगा, ये नहीं तो ये होगा, घूमने कहाँ जाना है, क्योंकि घूम भी आएंगे और भगवान के दर्शन भी हो जाएंगे। तो ऐसे ही हमने जब हम वहाँ पर वैष्णो देवी घूमने गए तो वहाँ देखा बहुत बड़े बड़े कई काफ़ी सारे पत्थर होते थे, यानी कि रॉक्स। पत्थरों के ऊपर कुछ हरे रंग का ना, हरे रंग का कुछ लगा होता था, तो वो हरे रंग का क्या लगा होता था, वो कवक होता था, यानी कि फंगी होता था। और हरे रंग का वाइट वाइट कलर की फंगी जो होती थी वो किसके ऊपर लगती है, रॉक्स पर लगती है, पत्थरों पर लगती है, तो उसको बोलते हैं सेक्सीकोलस। और ये जो साइलोफिलियस है ये किसके ऊपर लगता है, तो याद रखिएगा लकड़ी के ऊपर, मतलब किसी भी तरीके की लकड़ी। अगर यहाँ पर छाल की बात कर रहे हैं तो छाल की बात अलग है, और कोई अगर लकड़ी है तो उसके ऊपर भी बेसिकली हम बात कर रहे हैं अगर लकड़ी के ऊपर किसी भी टाइप के वुड के ऊपर अगर लगती है फंगस तो साइलिफिलियस बोला जाता है। अगर किसी पेड़ की छाल के ऊपर लगता है तो कॉर्टिकोलस बोला जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Humayun was driven out of Hindustan in 1540 AD after the battle of, यानी कि जो हुमायूं था ना उसको हिंदुस्तान से खदेड़ दिया गया कौन सी लड़ाई के बाद में, चौसा, दौरा, सूरजगढ़ या फिर कन्नौज। अब आंसर करिए यहाँ पर क्या होगा। अब हुमायूं की एक ही आदमी के साथ हमेशा मतलब गंदी वाली लड़ाई होती थी, हमेशा उसी से जाके सर मारता था। ठीक है, दो बार सर मारा और दूसरी बार तो ऐसा लात मार के निकाला उसने कि फिर वापस आ नहीं पाया। फिर वापस कब आया, जब उसकी मृत्यु हो गई थी, यानी कि 1555 में वापस आया। अब आंसर करिए क्या होगा। अब यहाँ पर जो दो युद्ध थे वो किससे जुड़े हुए थे, हुमायूं और शेरशाह सूरी के बीच में हुए थे। तो आंसर इधर क्या होगा, आंसर होगा यहाँ पर कन्नौज। कौन सी लड़ाई के बाद में, कन्नौज की लड़ाई के बाद में वो वापस से वहां पर आ नहीं पाया। चौसा की जो लड़ाई हुई ये भी हुमायूं और शेरशाह सूरी के बीच में ही। कौन हारता है इधर, इधर भी हुमायूं हारता है। ठीक है, कौन हारता है, शेरशाह सूरी से कौन हारता है, हुमायूं हारता है। कब हुई चौसा की लड़ाई, आंसर करिए क्या होगा। चौसा की लड़ाई कब हुई, बहुत अच्छे सुमिता, फिफ्टीन थर्टी नाइन में हुई। कब हुई, पंद्रह सौ उनतालीस में हुई। ठीक है, उसके बाद में क्या होगा, कन्नौज की जो लड़ाई हुई ये भी हुई आपकी हुमायूं, हुमायूं और शेर शाह सूरी के बीच में होती है। किसके बीच में होती है, हुमायूं और शेर शाह सूरी के बीच में होती है। कौन से ईयर में होती है, 1540 में होती है, जिसमें वापस से हुमायूं हारता है। हुमायूं को अनलकी रूलर भी बोला जाता है, मुगलों का अनलकी रूलर भी कहा जाता है। हुमायूं के टाइम पर, हुमायूं के टाइम पर हुमायूं के टाइम पर कौन सी ऐसी चीज थी जो मुगल आर्किटेक्चर में सबसे ज्यादा फेमस थी? तो याद रखिएगा बुक्स एंड लिटरेचर बहुत ज्यादा फेमस थी। किस, कौन फेमस थी? बुक्स एंड लिटरेचर बहुत फेमस थी। 1540 में इसको खदेड़ दिया जाता है, फिर ये 1555 में वापस से अपनी गद्दी पर आता है और 1556 में क्या हो जाती है, इसकी मृत्यु हो जाती है। क्यों हो जाती है? क्योंकि ये कहते हैं कि ये अपनी लाइब्रेरी के अंदर जो सीढ़ियाँ थी उससे गिर के मर जाता है। सीढ़ियों से भी गिरकर कोई कैसे मरता है? क्योंकि बोला जाता है कि ये नशे की थे, इसने अफीम का सेवन करता था, जिसकी वजह से अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ नशे वाली चीज़, तो इसको क्या हुआ, इसको ये गिर गया सीढ़ियों से और इसकी मृत्यु हो गई। हुमायूं की जीवन के ऊपर एक जीवनी लिखी गई जिसका नाम था हुमायूं नामा। जिसका क्या नाम था? हुमायूं नामा। हुमायूं नामा। तो आंसर करिए क्या होगा, हुमायूं नामा जो है ये किसने लिखी? हुमायूं नामा जो है किसने लिखी? ठीक है, बहुत अच्छे अमन, एकदम सही। गुलबदन बेगम किसने लिखी? गुलबदन बेगम। ये गुलबदन बेगम जो थी, ये बेगम जो थी ये कौन थी? ये हुमायूं की क्या लगती थी? गुलबदन बेगम थी, हुमायूं की क्या लगती थी? आंसर करिए क्या होगा, हुमायूं की क्या लगती थी? अब हुमायूं के ऊपर दो चीजें थी, एक तो हुमायूं नामा जो बुक लिखी गई, जीवनी लिखी गई वो थी, वो लिखने वाली कौन थी? वो लिखने वाली थी गुलबदन बेगम। एक हुमायूं का मकबरा यानी कि हुमायूं टॉम, जो आपको कहाँ पर देखना देखने को मिलता है, हुमायूं टॉम जो आपको देखने को मिलती है वो कहाँ पर देखने को मिलती है? आपको देखने को मिलती है न्यू दिल्ली के अंदर। ये बनवाने वाली कौन थी? ठीक है, ये बनवाने वाली कौन थी? बहुत अच्छे प्रवीण, एकदम सही, बेगम बेगा। कौन थी? बेगम बेगा। अब यहाँ पर गुलबदन जो बेगम है ये कौन थी? ये थी भाई हुमायूं की बहन थी, यानी कि हाफ सिस्टर, यानी कि लड़की थी ये किसकी? बाबर की बेटी थी बाबर की। लेकिन इन दोनों की, हुमायूं और गुलबदन बेगम की माँ अलग अलग थी, बाप एक ही था, है ना। और यहाँ पर जो बेगम बेगा है ये कौन थी? ये हुमायूं की वाइफ थी, फर्स्ट वाइफ बोली जाती थी किसकी? हुमायूं की जो पहली बीवी थी, उसने हुमायूं की याद में क्या बनवाया? हुमायूं का मकबरा। और यहाँ पर और भी बहुत सारे लोगों के मकबरे होते थे, ठीक है। तो यहां से हमारा, अच्छा, गुलबदन बेगम ने जो हुमायूं नामा लिखी किसके कहने पर लिखी? तो याद रखिएगा अकबर के रिक्वेस्ट पर लिखी। अकबर अपने पिता के शासनकाल के बारे में जानना चाहता था, इसलिए हुमायूं नामा लिखी गई और उसमें हमको पता चला कि हुमायूं किस हिसाब से बेचारा अनलकी रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आंसर करिए क्या होगा। The immunity the immunity caused by B lymphocytes is called, यानी कि जो आपकी प्रतिरोधक क्षमता शक्ति होती है, प्रतिरोधक क्षमता होती है किसी चीज से, या प्रतिरक्षा जिसे हम कहते हैं, तो बी बी लिम्फोसाइट से के कारण होने वाली प्रतिरक्षा को क्या कहा जाता है? आंसर करिए क्या होगा, आंसर करिए यहाँ पर क्या होगा। अच्छा, लिम्फोसाइट्स क्या होते हैं, कोई मुझे बता सकता है? लिम्फोसाइट्स क्या होते हैं, इनको क्या बोलते हैं? लिम्फोसाइट्स को हम क्या बोलते हैं?
लिम्फोसाइट्स को हम लोग क्या बोलते हैं? आंसर करिए जरा फटाफट से, सभी लोग यहाँ पर आंसर करेंगे। वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। डेली मेरी क्लास होती है जीएस की सुबह ग्यारह बजे, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चंस हम करते हैं डेली, ठीक है। आंसर करिए इधर क्या होगा सभी लोग। डब्ल्यू बी सी के टाइप, बिल्कुल सही। क्या बोलते हैं ये, क्या होते हैं? डब्ल्यू बी सी होते हैं। लिम्फोसाइट्स क्या होते हैं? लिम्फोसाइट्स क्या होते हैं? डब्ल्यू बी सी यानी कि व्हाइट ब्लड सेल्स। डब्ल्यूबीसी का क्या काम होता है? व्हाइट ब्लड सेल्स होते हैं जो, इनका क्या काम होता है? तो याद रखिएगा इनका मेन फंक्शन क्या होता है, व्हाइट ब्लड सेल्स का मेन फंक्शन क्या होता है? इम्यूनिटी की एक वो करते हैं। इम्यूनिटी हमारी इम्यूनिटी के लिए इंपॉर्टेंट है, यानी कि बीमारियों से लड़ने के लिए हमें क्षमता कौन देते हैं? व्हाइट ब्लड सेल्स देते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर आया बी लिम्फोसाइट्स, जिसको बी सेल्स भी कहते हैं, इनको बी सेल्स भी कह सकते कहते हैं। तो ये कौन सी इम्यूनिटी देते हैं? तो याद रखिएगा यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा इधर ह्यूमोरल इम्यूनिटी। कौन सी इम्यूनिटी होगा? ह्यूमोरल इम्यूनिटी देते हैं, यानी कि ये एक टाइप का मैकेनिज्म क्रिएट करते हैं जिसमें क्या होता है कि जो भी आपकी एंटीबॉडीज हैं, जो आपके बी लिम्फोसाइट्स यानी कि बी सेल से जो क्या करती है, यहाँ से सिक्रेट करती है, यहाँ से निकलती है, उसको क्या कर लेती है, बॉडी अडेप्ट कर लेती है। बस इतना याद रखिएगा, ज़्यादा कोशिश करने की जरूरत नहीं है, ये थोड़ी पेचीदा सी चीज़ है। ह्यूमोरल इम्यूनिटी कहते हैं बी लिम्फोसाइट्स या बी सेल से जो इम्यूनिटी प्रोड्यूस होती है उसको ह्यूमोरल इम्यूनिटी कहते हैं। नेक्स्ट है the virus without capsid. Answer करिए यहाँ पर क्या होगा? The virus without capsid but only with nucleic acid is called. अच्छा, ये जो वायरस होते हैं ये बेसिकली क्या होते हैं? वायरस जो होते हैं ये किससे बनते हैं? तो आपको पता होगा कि इन वायरस में बहुत ज़्यादा मात्रा किसकी होती है, ये बेसिकली एक प्रोटीन होते हैं। जैसे हमने बात किया आरएनए, डीएनए, ये क्या होते हैं? एक प्रोटीन्स होते हैं। तो ऐसे ही ये वायरस किसका काम करते हैं? प्रोटीन्स होते हैं। और ये क्या करते हैं, जब ये शरीर में जाते हैं, एक शरीर से दूसरे शरीर में जाते हैं, तो ये अपने आप को रेप्लिकेट कर लेते हैं, यानी कि अपने जैसा ही एक दूसरा बना लेते हैं। जैसे अभी कोरोना वायरस के टाइम पर हो रहा है, अभी जो ओमिक्रॉन वायरस आया है ये वेरिएंट आया है किसका ही, कोरोना वायरस का वेरिएंट है। क्यों? क्योंकि ये इतने ज्यादा शरीरों में जाके अपने अंदर हल्के हल्के जो चेंजेस मारता है, तो उसके बाद में अब मान लीजिए हजारों लाखों बॉडी से जाने के बाद किसी एक की बॉडी में इसने अलग ही रूप ले लिया, मतलब हल्के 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 चेंजेस होते होते ये एक अलग ही वायरस बन के आ गया ओमिक्रोन है। और ये कह रहे हैं कि डेल्टा से भी बहुत ज़्यादा कितना फास्ट इसका स्प्रेड हो रहा है, बहुत ही फास्टली स्प्रेड हो रहा है, और ये जितने भी वैक्सीनेटेड लोग हैं उनको भी नहीं छोड़ रहा है, है ना। तो इसलिए आप लोगों को थोड़ी सी इसमें जो अपनी एहतियात बरतनी है, ये नहीं कि मैं जैसे देखती भी हूँ बाहर जाते हैं तो क्या होता है कि जितने भी लोग होते हैं बिना मास्क के घूम रहे हैं, तो कोशिश कीजिए कि आप लोग मास्क लगाएं, बिल्कुल वैसे ही रखें जैसे कि पहले रखते थे, वरना अदरवाइज थर्ड वेव की तैयारी करने के लिए ज़्यादा टाइम है नहीं, ठीक है। आंसर इधर क्या होगा? करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या होगा? जो वायरस है सिर्फ जिसके अंदर न्यूक्लिक एसिड है लेकिन कैप्सिड नहीं है, कैप्सिड मतलब प्रोटीन की कोट नहीं है, सिर्फ और सिर्फ क्या है, प्रोटीन की कोट नहीं है, केवल और केवल है वहां पर न्यूक्लिक एसिड, तो वो क्या होगा? तो याद रखिएगा करेक्ट आंसर इधर क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा इधर विरोइन। क्या होगा करेक्ट आंसर? यहाँ पर विरोइन होगा। बेसिकली वैसे तो विरोइड होता है, यहाँ पर विरोइड मैंने ऑप्शन में डाला क्यों नहीं, बेसिकली होता है इधर विरोइड। विरोइड क्या होता है? विरोइड होता है आपका छोटा सा एक पैथोजन होता है जिसमें ना एक सर्कुलर यानी कि गोल गोल क्या होता है, आरएनए होता है। क्या होता है? आरएनए होता है जिसके अंदर प्रोटीन की कोट नहीं होती है। क्या नहीं होती है? एक प्रोटीन की कोट नहीं होती है। अब आप पूछेंगे मैम कैप्सिड क्या होता है? कैप्सिड होती है एक प्रोटीन की कोट जो किसी एक वायरस के अराउंड होती है, ठीक है। ये क्या होता है? जो कैप्सिड होता है एक वायरस का शेल होता है, यानी कि अगर ये वायरस है तो इसकी, अगर सपोज ये वायरस है, जैसे कोरोना वायरस दिखाते हैं, तो अगर ये वायरस है तो इसके अराउंड एक प्रोटेक्टिव लेयर होती है, प्रोटीन की एक लेयर होती है जिसको क्या बोलते हैं हम? बोलते हैं कैप्सिड, ठीक है। वहीं जो विरोन होता है वो क्या होता है, जिसके अंदर जितना भी वायरस से जितना भी मटेरियल है, वायरस का मटेरियल है, ठीक है, आउटर प्रोटीन शेल से लेके अंदर तक, आउटर प्रोटीन शेल मतलब कैप्सिड से लेके और अंदर का भी जो न्यूक्लिक एसिड होता है, बाहर क्या है, बाहर है कैप्सिड यानी कि प्रोटीन की लेयर, और अंदर क्या है, अंदर है न्यूक्लिक एसिड। तो जब इस पूरे को हम पूरे की बात करते हैं तो क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं विरोइन। और विरोइड किसको बोलते हैं? विरोइड बोलते हैं जहां पर केवल और केवल क्या है, अंदर का ये न्यूक्लिक एसिड है लेकिन ऊपर की ये कोट नहीं है, तो उसको क्या बोलते हैं, विरोइड होंगे, ठीक है। तो मैं यहाँ पर विरोइड लिख देती हूँ, करेक्ट आंसर होगा विरोइड। और विरोइन से आपको पता है कि पूरा मटीरियल की बात करें, विरोइड से मतलब बस अंदर अंदर का है न्यूक्लिक एसिड, बाहर की प्रोटीन कोट नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा। अच्छा, अब ना साइंस के क्वेश्चन ज्यादा आने लगे हैं क्योंकि साइंस आपका आरआरबी में काफी ज्यादा वेटेज रखता है। आंसर करिए क्या होगा, हेमोली lymph, haemolymph is observed in. अब इसमें ये जो आपको चार ऑप्शन दिए हुए हैं ना, एंथ्रोपॉड्स, एचिनोडर्म्स, एस्कारिस और आपका एनिलिड्स, ये क्या होते हैं, ये आपके स्पीशीज होते हैं। यानी कि जो आपके इंसेक्ट्स आप देखते हैं छोटे छोटे, उनके क्या होते हैं, इनके एक प्रकार होते हैं, इनकी फैमिली को नाम दिया होता है। जैसे आपके एनिलिड्स हैं, ये किस टाइप के होते हैं, एनिलिड्स होते हैं जिसमें आपके अर्थवॉर्म टाइप के, यानी कि जो केचुए टाइप के होते हैं ना, अर्थवॉर्म टाइप के, कुछ इस टाइप के स्ट्रक्चर वाले होते हैं जिनके अंदर बॉडी कैविटी प्रेजेंट नहीं होती है, है ना, इस टाइप के होते हैं, रेंगते हैं वो। इनका ब्लड सर्कुलेशन अर्थवॉर्म्स के अंदर कैसा होता है, तो मैंने आपको बताया था फॉरवर्ड ब्लड सर्कुलेशन होता है, बैकवर्ड नहीं जाता है, बस एक ही यूनिट डायरेक्शन में चलता है, फॉरवर्ड आगे की तरफ चलता रहता है, है ना। अब आपको बता रहा है जो हेमोलिम्फ है ये इनमें से आ, कौन से वर्टिब्रेट में या कौन से उसमें पाया जाता है, तो याद रखिएगा आंसर यहाँ पर क्या होगा, आंसर होगा एंथ्रोपोड। करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या होगा, किसमें पाया जाता है, आर्थ्रोपोड्स में पाया जाता है। What is an example of arthropod?
क्या कोई बता सकता है आर्थ्रोपोड का एग्जाम्पल क्या होगा? जैसे एनिलिड का मैंने आपको एग्जाम्पल बताया कि जो यहाँ पर अर्थवॉर्म्स वगैरह होते हैं, ये किसके एग्जाम्पल हैं? ये एग्जाम्पल है एनिलिड्स के। ऐसे ही आर्थ्रोपोड के कौन से एग्जाम्पल होंगे? आर्थ्रोपोड के कौन से एग्जाम्पल होंगे? तो याद रखिएगा, जैसे आपके होते हैं ना मकड़ी वगैरह होते हैं, स्पाइडर्स, स्पाइडर्स यानी कि मकड़ी, जो आपके छोटे छोटे इंसेक्ट्स होते हैं, जो आपके माइट्स होते हैं यानी कि खटमल होते हैं, वो इसके अंदर आते हैं, माइट्स इसके अंदर आते हैं। क्रैब जो आपके आ, क्या बोलते हैं, केकड़ा बोलते हैं ना क्रैब को, वो किसके अंदर आते हैं? आर्थ्रोपोड्स के अंदर आते हैं। अच्छा, यहाँ पर बताइए कि जो आपका एचिनोडर्म्स है इसके एग्जाम्पल क्या होंगे? एचिनोडर्म्स जो है इसके एग्जाम्पल क्या होंगे एचिनोडर्म्स को? ठीक है, इसको एचिनोडर्म ही कहते हैं ना। आंसर करिए क्या होगा। सभी लोग यहाँ पर वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कर दीजिएगा, लाइक एंड शेयर जरूर कर दीजिएगा। डेली हमारी क्लास होती है सुबह ग्यारह बजे, वो भी अटेंड करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें एंड डेली क्लास होती है ग्यारह बजे, तो उसको भी आप अटेंड जरूर करिएगा। आंसर क्या होगा? एचिनोडर्म्स क्या होते हैं? जिनकी बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बॉडी होती है, स्पंजी टाइप होते हैं, लेकिन इनके ऊपर क्या होते हैं, बहुत ही कांटेदार होते हैं। जैसे कि हम बात करते हैं स्टार फिश की, है ना, जेली फिश की बात करते हैं, तो ये सब किसके अंदर आते हैं? ये आपके आते हैं स्टार फिश एंड ऑल, ये आपके आते हैं एचिनोडर्म्स के अंदर। किसमें आते हैं? एचिनोडर्म्स के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा? Name the Italian traveller who visited the Vijayanagar empire in 1420 AD। Answer करिए क्या होगा कि कौन सा इनमें से इटालियन ट्रैवलर था, यानी कि इटली से आया था, जिसने 1420 में विजयनगर जो साम्राज्य था उसका दौरा किया था। अब ऑप्शन है आपके डेमिंगोज, एडार्डो, निकोलो, एब्डर राजी। आंसर करिए इधर क्या होगा, आंसर करिए क्या होगा। ठीक है, किसके टाइम पर इन्होंने किया? विजयनगर एम्पायर। विजयनगर एम्पायर में उस वक्त कौन थे? तो आंसर क्या होगा? विजयनगर एम्पायर में उस वक्त कौन थे? तो याद रखिएगा नाम होगा इटालियन जो ट्रेवलर था उसका नाम था निकोलो दे कॉन्टी। क्या नाम था? निकोलो दे कॉन्टी था। वो कब आता है आपका? वो आता है आपका फोर्टीन ट्वेंटी में। कहाँ विजिट करता है? विजयनगर एम्पायर में। उस वक्त पर शासक कौन थे? तो याद रखिएगा उस वक्त शासक थे, उनका नाम था देवराया द्वितीय। कौन थे? देवराया द्वितीय थे। ये क्या था, ये कहाँ का था? इटली से आया था, वेनेशियन, यानी कि जो आपने वेनेशियन है, वेनेटी जो जगह है, वेनेशियन है, वहां से ये आया था। ठीक है, उसका ये एक आ, क्या बोलते हैं, व्यापारी टाइप था, मर्चेंट था ये। और ये आता है और वहां पर कब से कब तक ईस्ट में वो करता है, फोर्टीन फोर्टीन से लेके 1438 तक कहाँ पर रहता है ये? यहाँ पर रहता है। जिस टाइम पर विजयनगर के जो शासक थे वो कौन थे? वो थे देवराया द्वितीय। देवराया, इसमें आपको जो वन थे, इससे पहले जो देवराया वन थे वो किसके थे? हरिहरा। हरिहरा जो थे, हरिहरा और बुक्का, इनका कौन से इन्होंने साम्राज्य की स्थापना की? हरिहरा एंड बुक्का ने कौन से साम्राज्य या कौन सी जगह की स्थापना की, क्या कोई बता सकता है मुझे? हरिहरा और जो बुक्का हैं उन्होंने कौन से साम्राज्य की स्थापना की थी और कौन सी उसमें से मेन जो जगह थी जिनके संस्थापक इन्हें बोला जाता है, तो आंसर क्या होगा? बहुत अच्छे, कौन सा था? विजयनगर एम्पायर। विजयनगर एम्पायर की राजधानी कौन सी थी? विजयनगर जो एम्पायर है, साम्राज्य, उसकी राजधानी कौन सी थी? बहुत अच्छे, प्रमोद ने एकदम करेक्ट आंसर किया है। क्या होगा आंसर इधर? क्या होगा आंसर इधर? विजयनगर एम्पायर की इन्होंने स्थापना की, जिस वक्त क्या था, हम्पी था, जो हम्पी था वो क्या थी, राजधानी थी। अच्छा, हम्पी को यूनेस्को के अंदर कौन से ईयर में शामिल किया गया, तो आंसर करिए क्या होगा। हम्पी को यूनेस्को के अंदर कौन से ईयर में शामिल किया गया, तो आंसर करिए क्या होगा। वीडियो पसंद आ रहा है तो सभी लोग लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। तो याद रखिएगा 1986 में, कौन से ईयर में, 1986 में। 1986 में कौन सा ऐसा मंदिर है मध्य प्रदेश छतरपुर के अंदर जिसको यूनेस्को के अंदर शामिल किया गया, तो याद रखिएगा कौन सा मंदिर है, खजुराहो का मंदिर है। कौन सा मंदिर है? खजुराहो का मंदिर है, जिसमें जैसे हम्पी के अंदर आपका कौन सा स्टाइल है, द्रविडियन स्टाइल है। तो जो भी दक्षिण के क्षेत्र में जो भी मंदिर होते हैं, जो भी कलाकृतियां होती है, जो भी किसी भी टाइप की वास्तुकला होती थी, कैसी होती थी, द्रविडियन शैली की होती थी, द्रविडियन शैली की होती थी। ऐसे ही जो नॉर्थ साइड है यानी कि उत्तर भारत है, जैसे खजुराहो है उत्तर भारत की तरफ पड़ता है, मध्यकालीन भारत और उत्तर भारत की तरफ पड़ता है, तो यहाँ पर कौन सी शैली होती थी, किस शैली से बनते थे, वास्तुकला शैली से बनते थे। यहाँ के मंदिर और जो बड़े बड़े मॉन्यूमेंट्स थे तो वो नागर शैली से बनते थे। एटी 1986 में इसको खजुराहो के जो मंदिर हैं उनको ऐड किया गया, किसके अंदर, यूनेस्को के अंदर। किसमें, यूनेस्को में। खजुराहो के जो मंदिर थे ये जैन और हिंदू के 85 जो टेम्पल्स थे उनका समूह था और 25 ही अभी केवल एकदम ठीक हालत में, बाकी सब खंडर हो चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आंसर करिए यहाँ पर क्या होगा। The word oikonomia means which management? Option है आपके household management, individual management, political या फिर फिजिकल मैनेजमेंट। घरेलू प्रबंधन, व्यक्तिगत प्रबंधन, राजनीतिक प्रबंधन या फिर यहाँ पर आंसर होगा वित्तीय प्रबंधन। आंसर करिए सभी लोग यहाँ पर क्या होगा। अच्छा, ये जो यहाँ पर आपको नाम देखने को मिल रहा है ना, ओकोनोमिया, ठीक है, एक तो नाम इतने अजीब अजीब से हैं, इनको पढ़ने में ही इंसान की हालत खराब हो जाए। तो इसका मतलब क्या होता है, तो याद रखिएगा ओको ओ ओइकोनोमिया जो मतलब है इसका, ओइकोनोमिया का मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है हाउस होल्ड मैनेजमेंट, यानी कि घरेलू प्रबंधन। जब हम अपने घर की बात कर रहे हैं, अपने घर का बजट उठा के देखते हैं, हम देखते हैं कि हमारा खर्चा कितना है, हमारे पास पैसा कितना है और पूरे हमें महीने भर अपना खर्चा कैसा चलाना है, तो उस नाम को क्या बोलते हैं, ओकोनोमिया बोलते हैं, जिसका मतलब होता है हाउस होल्ड मैनेजमेंट। इसमें ज़्यादा कुछ याद करने की जरूरत नहीं है, बस इतनी सी बात है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका gold bullion standard refers to.
अक्सर आपने ये नाम सुना होगा, गोल्ड बुलियन स्टैंडर्ड क्या होता है। इसमें गोल्ड कॉइन को एक आ, सोने के सिक्के को असीमित कानूनी निविदा के रूप में, अनलिमिटेड लीगल टेंडर क्या होता है, जैसे हमारे जो पैसे हैं ये क्या है, लीगल टेंडर है, यानी कि ये मान्य है सरकार के लिए भी और जितने भी नागरिक हैं भारत उन सब के लिए ये मान्य है, है ना। तो ऐसे ही क्या गोल्ड को, गोल्ड कॉइन को, सिक्के को लीगल टेंडर मनी बोला गया है, या फिर गोल्ड को अब मेजर ऑफ वैल्यू यानी कि गोल्ड के माप को, जो सोने का जो माप है उसको मूल्य के रूप में देखा गया है, या फिर फ्री कॉइनेज ऑफ गोल्ड, या फिर इंपोर्ट और एक्सपोर्ट यानी कि आयात और निर्यात, गोल्ड के आयात और निर्यात पर कोई रोक नहीं लगाई है। तो करेक्ट आंसर इधर क्या होगा, याद रखिएगा, गोल्ड बुलियन स्टैंडर्ड क्या होता है, ये होता है gold as a measure of value. अगर यहीं पर अगर मैं आपको बोल दूं सिल्वर स्टैंडर्ड, दो तरीके के स्टैंडर्ड होते हैं जिसमें क्या होता है कि जो आपके सिल्वर और गोल्ड है, आपको पता है कि इनकी ना आ, एक वैल्यू अलग है, यानी कि गोल्ड और सिल्वर हमें पता है कि इनकी वैल्यू ना अलग से है। अगर मैं तुम्हें आ, कह दूं कि जो दस रुपए का सिक्का है तो आपको पता है वो कैसा मिलता है, मेटल से बनता है, है ना, अलॉय से बनता है, मेटल अलॉय से बनता है। तो अगर सरकार दस रुपए का सिक्का बंद कर दे कि अब से दस रुपए का सिक्का मान्य नहीं है, दस रुपए के सिक्के की हमने बंदी कर दी है, तो क्या उसकी, अगर उसको हम एज अ इंडियन रुपी में नहीं काउंट करेंगे तो क्या दस रुपए के सिक्के की खुद की कोई वैल्यू है? उस मेटल का आपको कोई चार रुपया देगा? नहीं देगा। अगर मैं कह दूं कि गोल्ड के मैं सिक्के चलवा दूं, मैंने गोल्ड के सिक्के चलवा दिए, ठीक है, सरकार क्या करती है, नरेंद्र मोदी की सरकार कहती है कि अब ना दो सौ रुपए की नोट की जगह पे एक छोटा सा सिक्का चलेगा, तो वो वो भी आपस में हम लेन देन कर सकते हैं क्योंकि सरकार ने उसको मान्यता दे दी है, तो वो लेन देन होगा। लेकिन अगर मान लो सरकार उसे बंद भी कर देती है तो भी अगर गोल्ड मैं सुनार के पास जाऊंगी तो भी बेच सकती हूँ, क्योंकि गोल्ड एक्चुअल में वैल्यूएबल मेटल है। तो जब किसी वैल्यूएबल मेटल की धातु की क्या करी जाती है, उसको as a measure of value रखा जाता है, माप के रूप में उसका मूल्य रखा जाता है। अब मैं बोलूं कि पचास हजार रुपये, पचास हजार रुपये का मेरे पास सोना पड़ा है, यानी कि अगर मैं पचास हजार रुपये किसी को नहीं दे पाई तो वो सोने को बेच के मैं पचास हजार रुपये उसको दे सकती हूँ, है ना। तो तब क्या करते हैं, जब रुपये यानी कि पैसे के रूप में, किसी करेंसी के रूप में गोल्ड को रखते हैं या गोल्ड के रिस्पेक्ट में, गोल्ड की जो क्वांटिटी है, मात्रा, उसके रिस्पेक्ट में पैसे को रखते हैं, तो उसको क्या बोलते हैं, गोल्ड बुलियन स्टैंडर्ड बोलते हैं। जनरली ये यूज होता है जितने भी आपकी फॉरेन एक्सचेंज मार्केट है ना, उसके अंदर यूज होता है। अब नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, the process of improving the quality of rubber by heating it with sulphur is called. Answer करिए क्या होगा, क्या बोलते हैं जब हम क्या करते हैं कि किसी एक चीज की रबर की क्वालिटी को इम्प्रूव करने के लिए, उसकी गुणवत्ता में सुधार करने के लिए उसको किसके साथ में ताप करते हैं, उस रबर को सल्फर के साथ में गर्म करते हैं, तो उसकी गुणवत्ता में सुधार करने के लिए, तो ये प्रक्रिया क्या कहलाती है? आंसर करिए क्या होगा, आंसर करिए यहाँ पर क्या होगा।
बहुत अच्छे, एकदम सही, करेक्ट आंसर। वीर का आंसर करेक्ट है, यहाँ पर सुमिता का आंसर करेक्ट है, प्रमोद का आंसर करेक्ट है, बहुत अच्छे। बबलू एकदम सही है। वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा सभी लोग। और ये मेरा टेलीग्राम चैनल है शीतल शर्मा जीरो वन, यहाँ पर ज्वाइन जरूर कीजिएगा। डेली क्लास होती है सुबह ग्यारह बजे जीएस की। और करेक्ट आंसर यहाँ पर क्या होगा? करेक्ट आंसर होगा वल्कनाइजेशन। क्या बोलते हैं, जब भी मुझे रबड़ की जो क्वालिटी है वो बढ़िया करनी होगी, रबड़ देखते हो ना टायर में जो रबड़ रखा है, तो उस टायर की आप देखते हो ना कि ऐसे अलग अलग टायरों की एड आती रहती है कि एकदम से वो ब्रेक मारता है और बचा लेता है, है ना। तो ऐसे ही रबड़ की जो क्वालिटी है उसको इंप्रूव करने के लिए उसको किसके साथ हीट किया जाता है? सल्फर के साथ में गर्म किया जाता है। अब यहाँ पर एक चीज देख रहे हो, ये बहुत ज्यादा क्वेश्चन में आता है, गैल्वनाइजेशन किसको कहते हैं, गैल्वनाइजेशन यूज किसके लिए होता है। क्या मुझे कमेंट बॉक्स में कोई भी ऐसा स्टूडेंट है जो बता सकता है गैल्वनाइजेशन किसको कहते हैं? क्यों करा रही हूँ? क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। गैल्वनाइजेशन एक्चुअल में सीजीएल के एग्जाम में आ चुका है, रेलवेज के एग्जाम में भी आ चुका है, मैंने बहुत सारी जगह पे गैल्वनाइजेशन देखा है। तो किस लिए करते हैं गैल्वनाइजेशन? रस्ट को, यानी कि जंग लग जाता है जो आयरन को, उसकी उसको रोकने के लिए, आयरन के ऊपर जो रस्ट लग जाता है, जंग लग जाता है, उसको रोकने के लिए क्या करते हैं, इसके ऊपर किसकी कोटिंग लगाते हैं? जो आपका लोहा है उसके ऊपर जंग ना लगे तो लोहे के ऊपर किसकी कोटिंग करते हैं? याद रखिएगा किसकी कोटिंग करते हैं, जिंक की कोटिंग करते हैं। जब भी हम जिंक की एक परत लगाएंगे किसके ऊपर, लोहे के ऊपर लगाएंगे, तो उसको क्या बोला जाएगा, उसको बोला जाएगा गैल्वनाइजेशन, ठीक है। तो यहाँ पर आज की क्लास होती है एंड वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। और टेलीग्राम चैनल मेरा शीतल शर्मा जीरो वन है, वहां पर ज्वाइन जरूर कीजिए। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक जरूर कीजिए। Okay then, bye bye and take care, thank you so much class.